थाना Fatehpur Sikri क्षेत्र में अश्लील फोटो से ब्लैकमेल कर गांव के शादीशुदा युवक ने खेत पर चारा लेने गई महिला के साथ दुराचार किया। पीड़िता थाने पहुंची, लेकिन पुलिस ने कार्यवाही करने की जरूरत नहीं समझी। थाने चौकी के चक्कर काटने के बाद Police Commissioner से दुखड़ा रोया। Police Commissioner ने साइबर थाना पुलिस को FIR करने के आदेश दिए हैं।
थाना Fatehpur Sikri क्षेत्र में खेत पर चारा लेने गई विवाहिता को गांव के ही शादीशुदा युवक ने हवस का शिकार बना लिया। विरोध करने पर मारपीट की गई। पीड़िता परिजनों के साथ Fatehpur Sikri थाने पहुंची, लेकिन पुलिस ने मुकदमा नहीं लिखा। थाने चौकी के चक्कर काटने के बाद परिवार वाले विवाहिता को लेकर Police Commissioner के पास पहुंच गए। Police Commissioner ने महिला की फरियाद सुनकर साइबर थाना पुलिस को मुकदमा लिख कार्यवाही के आदेश दिए। इसके साथ ही महिला का मेडिकल परीक्षण कराने के लिए कहा है। साइबर थाना पुलिस ने तहरीर पर महिला का मुकदमा दर्ज कर लिया है। शनिवार को मेडिकल परीक्षण कराया जाएगा। परिजनों का कहना था कि गांव के शादीशुदा युवक ने छत पर नहाते समय महिला की मोबाइल से अश्लील फोटो खींच ली थी। एक एक कर खींची गई कई अश्लील फोटो युवक ने महिला और उसके पति के मोबाइल पर भेज दी। आरोप लगाया है कि फोटो सार्वजनिक करने की धमकी देकर महिला पर गलत कार्य करने के लिए दबाव बनाया गया था, लेकिन महिला इसके लिए तैयार नहीं थी। पति का आरोप है कि उसकी पत्नी शाम को खेत पर चारा लेने गई थी, उसी समय उसकी पत्नी को दबोच लिया गया और हैवानियत दिखाई गई। विरोध करने पर मारपीट की गई, जिससे महिला को चोट आई। साइबर थाने की पुलिस मुकदमा लेकर पूरे प्रकरण की जांच करने में जुट गई है। SEA NEWS के लिए उमेश शर्मा की रिपोर्ट।
आगरा के सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल SEA NEWS के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।